आप सभी को प्रणाम आप सभी का स्वागत है बब्बर योगा कलास में आज मैं आपको वेट लोस के कुछ आसन बताऊंगा जिनको करने के बाद आप बहुतीज अपना वेट लोस कर सकते हैं और अपनी डाइट का भी ध्यान रखें रात को जब आप खाएं तो थोड़ा कम भजन लें और फैटी फूट्स और फास्ट फूट अवाइट करें चले शुरू करते हैं माज की योगा कलास सबसे पहले तो हम दोनों हाथ सामने करके मुठी को बंद करेंगे और खोलेंगे आप देख रहे होंगे मेरे पीछे चार उत्रब हर्याली हर्याली है और अब मुठीयों को अपनी कलाईयों को गुमाएं दूसरी साइट से घुमाएंगे आवाज भी आ रहे होगे आपको बहुत अच्छा इससमें मौसम बन रहा है बरसात का मौसम हो रहा है चारों तरब बादल अभी हैं और बरसात आने कोई है मैं कोशिश करूंगा बरसात से पहले कि योग कलास खतम हो अब दोनों हाथ सामने और यह वार्म अफ है योग की तैयारी और साइड से और साइड से फेस को उपर सामने उपर सामने उपर सामने अपने दाई और बाई और दाई और बाई और दाई और एक, दो, कंदो को पूरा घुमाना है, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आप यहीं से दूसरी साइड करते रहिए, योग करना बहुत जरूरी है, अपने आपको फिट रखना बहुत जरूरी है, अब, खड़े होकर, थोड़ा सा रणिंग करेंगे, यह वार्म अप एक्सेसाइज है, करते रहिए, चारो तरफ मेरे एक हर्याली हर्याली, पेड़ पोधे, बहुत अच्छा लग रहा है, यहां करके, बहुत कितनी शांती हैं यहां पे, हम लोग शहर में जाते हैं, वही होरन की अवाज, चारो तरफ शोरी शोर, पॉलुशन, मैं गाओं के बीच में हूँ, शहर से दूर हूँ थोड़ा सा, कितना अच्छा माहोल है, बिल्कुल शांती एक दम, हम चार सूरे नवस्कार करेंगे, ठीक है, चार सूरे नमस्कार, एक हाथ जोड़े, दो, दुना हाथ उपर, तीन, दुना हाथ नीचे, चार लेट पाउँ पीछे, लेट घुटना में नीचे रखें, पांच राइट पाउँ पीछे, छे घुटने चैंज थोड़ी नीचे लगाएं, साथ, आठ, यहाँ पे रुखेंगे थोड़ी देर, अपने घुटने बिलकुल सीधे रखेंगे, नो राइट पाउँ आगे, तस लेट पाउँ भी आगे, ग्यारां दोना हाथ उपर, बारप रिलेक्स, एक, दो, तीन, चार, राइट पाउँ पीछे, पाँच, लेट भी पीछे, छे, साथ, आठ, गुटने बिलकुल सीधे रहेंगे, आठ, नो, लेट पाउँ आगे, दस, राइट भी आगे, ग्यारां दोना हाथ उपर, बारप रिलेक्स, एक, दो, तीन, चार, लेट पाउँ पीछे, पाँच, राइट भी पीछे, छे, साथ, आठ, नो, राइट आगे, दस, लेफ्ट आगे, ग्यारां और बारां, एक, दो, तीन, चार, राइट पाउँ पीछे, पाँच, लेट भी पीछे, छो, साथ, आठ, यहाँ थोड़ी दे रुकना है, नो, लेफ्ट आगे, दस, राइट भी आगे, ग्यारां, दोन हातों पर, बारां पर रिलेक्स, ताडासन, दोन हातों के उगलियां पसे फसाएंगे, और, पाउँ आप मिला भी सकते हैं, ना भी मिलाए, लेकिन आपके कूलों की चोड़ाई से बाहर न जाएं, हातों को उपर खीचेंगे, और रिलेक्स, अब एक बार और करेंगे हम ताडासन को, एक बार फिर से, दोनों हातों के उगलियां आपस में फसाएंगे, और, हात उपर उठाएं, सांस भरें, और, एड़ी उपर उठाएंगे, यहां नॉर्मल सांस लें, सामने देखते रहें, थोड़ी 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 बारीश शुरू हुई है फिर दुबारा, और रिलाक्स पाधास्तासन दोनों हातों पर सांज भरते वे और सांज छोड़ते वे दोनों हातों की हतेलिया या पाउं को टच करेंगे हातों से हतेलियों को नीचे रखें आँखे बंद करके रखेंगे थोड़ी देर यहीं रुकेंगे और सांज भरते दोनों हातों पर और सांज छोड़ते रिलाक्स एक बाद फिर से दूसरा राउंड सांज भरते दोनों हातों पर और सांज छोड़ते वे नॉर्मल सांज ले यहाँ पर और सांज भरते दोनों हातों पर और सांज छोड़ते रिलाक्स बैठने वाले आसन दोनों पाओं सीधे दंडासन दंडासन से शुरू करेंगे दोनों पाओं यारे टांग है बिलकुल सीधày ранगी और दोनों हातों कि अत्यलिये अपने हिप सी ब्राबर में रखें और बिलकुल सीधे रहें अपना वेड जो है पूरी बॉड़ी का अपनी भुजाओं पे लेक जाए कमर सीधी और दोनों भुजाएं बिल्कुल सीधी और सामने देखते रहे हैं नॉर्मल सास ले बिल्कुल सास नॉर्मल यहां भी कम से कम आप दस से पंदरा सेकंड जरूर रुकें और रिलेक्स यह था दंड आसन पेट को बहुत तीजी से कम करता है कमर में अगर कहीं दर्द हो उसको भी ठीक करता है बहुत अच्छा असन अपने आपमें अपने कण्दों को बुजाओं को मजबूत बनाएगा अपने आप में बहुत अच्छा असन हैं एक बार फिर से हम करेंगे इसको दंडासन को अपने हातों के अतेली हिप्स की बराबर में रखें और सीने को बहार निकालेंगे साज भरेंगे और पूरा वेट अपनी बॉड़ी का बुजाओं पर ले ले और सामने देखें यहां दस से पंदरा सेकेंड आप रुके ही रुके और रिलेक्स बहुत अच्छे अगला आसन पश्चिम मुत्तान आसन ठीक है आप योग करें रोज करें कौशिश करें खुले में करें जैसे यहां वातावरन बहुत अच्छा है खुली हवा है सुद्ध हवा चल रही है चारुतर फर्याली पेड़ पोदे हैं सांस भरें दोना हाथ उपर और सांस को छोड़ते अपने पाउं को हाथ लगाएंगे और आगे जुब जाएं यहां भी आप थोड़ी देल रुकेंगे कोशिश करें आपके घुटने बिलकुल सीधे रहें बिलकुल सीधे और सांस भरते दोना हाथों को अपर लेके जाएंगे और सांस छोड़ते रिलक्स और एक बाद फिर से सांस भरते दोना हाथ उपर और सांस को छोड़ते आगे जुकें और सांस भरते दोना हाथ उपर और छोड़ते रिलक्स यहीं पर हम पुर्वततानासन बनाएंगे दोनों हाथों की अतेली पीछ रखेंगे यहां पर ऐसे पुर्वततानास नटन है आपके सीने को शोड़ा करेगा कंदों को मजबूत करेगा भुजाओं को मजबूत करेगा पेट को कम करेगा और आपकी टांगों को मजबूत करेगा बहुत अच्छा असन अपने आप में पूरे सरीर पे बहुत बढ़िया एफेक्ट पड़ता है इसका शुरू करेंगे और दोनों गुटने सीधे और गर्दन को पीछे लटका ले बस ऐसे रहें और रिलक्स बिलकुल सीधे बैठें यह था पुर्वत्तानासन एक बार फिर से हम करेंगे इसको और दोनों हातों कि अतेली पीछे रखे और साज बरे बेल को सीधे और रिलक्स बहुत अच्छे योग रोज करें बच्चों को भी करने के लिए प्रोत्साहित करें योग के कुछ लेटने वाले आसन हम करेंगे ठीक है साइक्लिंग चलाएंगे पहले सीधे लेट के और साइक्लिंग चलाएंगे एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ ग्यारा पहरा तेरा तो शोला सत्रा अठारा टांग को बिलकुल सीधी करके लेके जानी हैं लगना चाहिए और यहां बई आप योग कर रहे हैं और यही से उल्टी और रिलेक्स बहुत अच्छे अब लेग रेज और लेग रेज के बाद हम करेंगे ब्रीज पोज से तुमनासन बहुत अच्छा असन है दोनों घुटनों को मोड के खड़े कर लेंगे और अपने कोले उपर उठाएं बहुत अच्छा असन पेट को कम करने के लिए थाइस के उपर से चर्बी अटाने के लिए फैट बिल्कुल कम कर देता है यह से तुमनासन यहां कम से कम दस से पंदरा सेकिंड रुके और रिलैक्स दोनों पाउं सीधे एक बाद फिर से से तुमनासन कोले उपर और रिलैक्स और अब मरकटासन दोनों हाथों को साइड में फैला लेंगे ऐसे कंदे की सीध में और दोनों घुटनों को मिलाते वे राइट साइड और चेहरे को अपोजिट साइड यानि लेफ्ट साइड अब दूसरी साइड दोसरी साइड or side change or relax अब हम दस इंडियन पुसप्स लगाएंगे यानि दंड और दस ही इस्टेंडर्ड पुसप्स लगाएंगे अच्छा करेंगे ठीक है यह दस से बारा भी कर सकते हैं आप लेडिज ना करें इसको और हम लगाएंगे इंडियन पुसप्स तीन चार पाच छेए सात आठ नो और दस मिनिमम् दस तो लगाए लगाए बाकि आपकी के पने कपस्टि के नुसार हें अब हम दस ही इस्टेंड़ पुशंप्स में बढ़िया करेंगे इस पहुआ प्रैल रॉच ना। इसको तो अपने हाथ के हतेली यानि हाथों का जो गैप रहेगा बीच में वह कंदों से थोड़ा ही बाहर रहेगा ज्यादा बाहर ना करें अच्छा करेंगे शुरू करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और दस ठीक है यह थे स्टेंडर्ड पुसप अब हम करेंगे भुजंगासन यह भुजंगासन है ऐसे रहे एक बार और भुजंगासन करेंगे सांस भरते वे कंदों को और चेहरे को ओपर लेके जाएंगे दोनों भुजाएं सीधी कर लेंगे यहां नॉर्मल सांस लें बेलकुल नॉर्मल रहें और रिलेक्स आज का आखरी आसन शिर्षासन शिर्षासन अपने आप में एक अनुखासन है बहुत अच्छा असन है इसको जिसने पहले नहीं किया वो किसी की देखरेख में करें आपने परिवार को कोई सदस्य अपने पास खड़ा कर ले या दिवार के सारे करें आप लेकिन अकेले ना करें जिनको प्रैक्टिस है जो कर लेते हैं वो कर सकते हैं शिर्शासन अच्छा करेंगे नमस्कार और यह सिर्शासन है यह सिर्शासन यह भी पंद्रा से लगबग पंद्रा से 20 सेकंड आपको यहां रुकना है बहुत अच्छा एफेक्ट पढ़ता है शरीर पर चहरे पर चहरे से दाग धब्बे जाईयां बालों की समस्या आखों की समस्या और मेमोरी शार्फ हो जाती है बहुत अच्छा आसन है नीद अच्छी आती है इस्ट्रेस कम होता है आदमी को अगर आदमी डिप्रेशन में है तो डिप्रेशन से भी बहार आता है बहुत मददगार है बहुत अच्छा आसन है इसको अकेले बिलकुल ना करें और किसी को साथ में लेके ही करें और धीरे धीरे अगर आप इनको रोज करेंगे तो मैं गारंटी दे रहा हूँ साथ साथ आप डाइट का भी ख्याल रखें फास्ट फूड और फैट्स वाला फूड ना खाएं बाजार का खाना ना खाएं आवाइड करें रात का खाना थोड़ा कम खाएं जिनको अपना वेट लूज करना है मैं गारंटी दे रहा हूँ वेट बहुत तेजे से लोज होगा और आप नव जीवन एक चुस्तिस फूर्ती महसूस करेंगे अपने सेरी में और अपने जीवन में सुपकामनाव सहीत मैं गिरिश बबर आप खुश रहे स्वस्त रहे धन्यवाद